हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में bahupad ka guna karna सिखाएंगे और इस वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को बहुपद के गुना को बिल्कुल आसानी से और बेहतरीन तरीका से सिखाया जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बहुपद के गुना करने के लिए यहाँ एक प्रश्न दिए हुआ है, ठीक। इसमें क्या है, x plus दो y into minus three x plus चार वाई, यानी x plus two y into minus three x plus four y है, यानी इसमें इससे गुना करना है। तो इसमें इससे गुना करने के लिए क्या किया जाता है, पहले हम लोग एक चीज़ को समझेंगे। जैसे अगर प्लस में प्लस से गुना होता है तो क्या होता है, प्लस होता है, और उसी प्रकार से अगर माइनस में माइनस से गुना होता है तो क्या होता है, प्लस होता है। अब उसी प्रकार से अगर प्लस में माइनस से गुना हो तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, और माइनस में अगर प्लस से गुना होगा तो क्या होगा, माइनस होगा। इतना चीज को आप लोग हमेशा याद रखिएगा। अगर सेम चिन्ह में गुना हो रहा है तो क्या हो रहा है, प्लस हो रहा है। यहाँ जैसे सेम है तो प्लस हो रहा है, अगर डिफरेंट हो तो क्या आ रहा है, माइनस आ रहा है। उसी प्रकार से यहाँ भी डिफरेंट है तो क्या है, माइनस है, और सेम चिन्ह है तो क्या हुआ है, प्लस हुआ है। ये ट्रिक आप लोग हमेशा याद रखिएगा। इसको अगर याद रखते हैं तो इसमें गुना करने में आसानी होगा। तो चलिए अब गुना करते हैं। तो इसमें गुना करने के लिए पहले हम लोग क्या करेंगे, इस x में इससे पहले गुना कर लेंगे, ठीक। उसके बाद क्या करेंगे, इससे फिर इसी में गुना कर लेंगे। पहला स्टेप क्या है कि इसमें इससे गुना करेंगे और दूसरा स्टेप क्या है कि इसमें इससे गुना करेंगे, या आप इसमें इससे भी कर सकते थे, लेकिन हम लोग ऐसे करते हैं, ठीक। तो आइए अब सॉल्व करते हैं। तो यहाँ x है और यहाँ माइनस थ्री एक्स है, तो इस x के साथ में प्लस है, कोई भी चिन्ह नहीं है यानी प्लस है। अब इस थ्री एक्स के साथ में माइनस है तो इसका प्लस और इसका माइनस, तो प्लस में जब माइनस से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, यानी पहले चिन्ह में गुना कर रहे हैं तो क्या आ रहा है, माइनस आ रहा है। उसके बाद यहाँ x है और यहाँ थ्री एक्स है, जब x में थ्री एक्स से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन है इसके साथ एक है तो तीन एकम तीन हो जाएगा। x में x से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, यानी x में जब तीन एक्स से गुना करेंगे तो तीन एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ माइनस तीन एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक। अब उसके बाद दूसरा स्टेप क्या था, इसमें इसे गुना करना है, तो इसके साथ प्लस है, इसके साथ माइनस है, तो प्लस में जब माइनस से गुना करेंगे तो डिफरेंट है, तो डिफरेंट वाला क्या करते हैं, माइनस करते हैं, तो यहाँ माइनस हो जाएगा। अब इस दो में तीन से गुना करेंगे, दो तिहाई कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। अब यहाँ y है और यहाँ x है, जब y में x से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स वाई हो जाएगा या वाई एक्स हो जाएगा। तो यहाँ हम लोग क्या लिखेंगे, एक्स वाई लिखेंगे। अब आगे इसमें क्या करेंगे, फिर इससे इसमें गुना करेंगे, ठीक। तीसरा स्टेप क्या है कि इसमें इससे गुना करेंगे, और चौथा स्टेप में क्या करेंगे, फिर इसमें इससे गुना कर देंगे। चौथा स्टेप ये हो गया, ठीक।
इसमें इससे गुना करेंगे, फिर इसमें इससे गुना कर देंगे। तो इसमें जब इससे गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, इसके साथ प्लस है और इसके साथ भी प्लस है, तो दोनों सेम चिन्ह है, तो सेम चिन्ह वाला में क्या होता है, प्लस हो जाता है, तो इसमें प्लस हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ x है और यहाँ फोर वाई है, तो x में जब फोर वाई से गुना करेंगे तो यहाँ चार है और, और x के साथ कुछ भी नहीं है यानी एक है, तो चार में x से गुना करेंगे तो चार हो जाएगा। उसके बाद x में y से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स वाई हो जाएगा, ठीक। अब आगे स्टेप में क्या है, इसमें इसे गुना करना है, तो पहले चिन्ह में करेंगे तो यहाँ प्लस है और यहाँ भी प्लस है, तो प्लस में प्लस से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। उसके बाद इस दो वाई में इस चार वाई से गुना करना है, तो दो चौका कितना होगा, आठ होगा, तो आठ लिख देंगे, ठीक। अब उसके बाद y में जब y से गुना करेंगे तो y स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ हम लोग गुना कर लिए, अब इसमें क्या करेंगे, देखेंगे कौन जुड़ने वाला है और कौन घटने वाला है। तो आइए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ क्या है, पहले स्क्वायर वाला को लिखेंगे, तो यहाँ माइनस तीन एक्स स्क्वायर है और एक्स स्क्वायर वाला इसमें एक भी नहीं है, सिर्फ यही अकेले है, तो इसको क्या करेंगे, माइनस तीन एक्स देंगे, ठीक। अब उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ वाई स्क्वायर वाला है तो स्क्वायर वाला को पहले एक साइड लिख लेंगे, तो यहाँ इसको लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस आठ वाई स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। अब उसके बाद सिर्फ एक्स वाई वाला बचा, तो यहाँ भी एक्स वाई है और यहाँ भी एक्स वाई है, यानी दोनों एक जाति का है। तो क्या करेंगे, देखेंगे अब जुड़ने वाला है कि घटने वाला है, तो एक में माइनस है और दूसरा में प्लस है, जब डिफरेंट चिन्ह रहता है तो घट जाता है, तो छः एक्स वाई में से चार एक्स वाई घटेगा तो क्या हो जाएगा, दो एक्स वाई बचेगा। तो अब देखेंगे दोनों में बड़ा कौन है, तो दोनों में माइनस वाला बड़ा है, यानी इसमें माइनस लगा हुआ है बड़ा अंक में, तो यहाँ भी क्या हो जाएगा, माइनस लगेगा, और घटने के बाद क्या आ रहा है, दो एक्स वाई, तो दो एक्स वाई लिख देंगे, ठीक। यानी minus three x square plus आठ वाई स्क्वायर माइनस दो एक्स वाई, यही इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। तो चलिए आप लोग भी इस प्रकार के गुना को बिल्कुल आसानी से इसी प्रकार से कर सकते हैं। तो अब आइए इसी पे एक और सवाल को लेकर हल करके सीखते हैं। तो यहाँ दूसरा प्रश्न ले लिए हैं, क्या है, तीन एक्स माइनस दो वाई गुना चार वाई माइनस तीन एक्स, यानी इसमें इसे गुना करना है। तो इसमें भी हम लोग क्या करेंगे, पहले इसमें इसे गुना कर लेंगे। तो यहाँ तीन एक्स है, यहाँ चार वाई है, तो तीन में जब चार से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन चौका बारह हो जाएगा, तो बारह लिख देंगे, ठीक। अब उसके बाद यहाँ एक्स है और यहाँ वाई है, तो एक्स वाई में जब गुना होगा तो क्या हो जाएगा, एक्स वाई हो जाएगा, ठीक। अब इसी प्रकार से आगे करेंगे, यहाँ इसमें और इससे गुना करेंगे तो, इस, तो इसके साथ माइनस है और इसके साथ प्लस है, कुछ भी नहीं रहता है यानी प्लस रहता है, तो माइनस में जब प्लस से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, क्योंकि क्योंकि अलग अलग चिन्ह है तो इसलिए माइनस हो गया।
अब यहाँ से दो से चार में गुना करेंगे तो दो चौका कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, तो आठ लिख देंगे। अब उसके बाद y में जब y से गुना करेंगे तो y square हो जाएगा, ठीक। तो इस दोनों से इसमें गुना हो गया। अब क्या करेंगे, इस दोनों से इसमें गुना करेंगे, तो पहले इसमें इससे गुना करेंगे, तो इसके साथ प्लस है, इसके साथ माइनस है, तो प्लस में जब माइनस से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। उसके बाद इस तीन में तीन से गुना करेंगे, तीन तीन कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। उसके बाद एक्स में एक्स से गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। अब इसके बाद क्या करेंगे, इस माइनस दो वाई में इस माइनस तीन एक्स से गुना करेंगे, तो माइनस में माइनस से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। उसके बाद इस दो में तीन से गुना करेंगे तो दो तिहाई कितना होगा, छः होगा, तो छः लिख देंगे। अब यहाँ y है, यहाँ x है, y में जब x से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स वाई हो जाएगा, ठीक। अब उसके बाद इससे पिछले वाला क्वेश्चन में हम लोग क्या किए थे, पहले स्क्वायर वाला को एक साइड लिखेंगे, तो, तो यहाँ लिखेंगे माइनस नौ एक्स स्क्वायर, उसके बाद माइनस ये वाला लिखेंगे माइनस आठ वाई स्क्वायर। अब उसके बाद क्या करेंगे, देखेंगे कौन बचा हुआ है, तो यहाँ एक्स वाई है, यहाँ भी एक्स वाई है, तो जब दोनों में एक्स वाई है यानी एक ही जाति का है, तो इसको जोड़ा और घटाया जा सकता है। तो देखेंगे जुड़ने वाला है कि घटने वाला है, तो यहाँ भी प्लस है, यहाँ भी प्लस है, यानी जुड़ जाएगा। तो बारह एक्स वाई और छः एक्स वाई कितना हो जाएगा, प्लस अठारह एक्स वाई हो जाएगा, ठीक। अब इसके बाद क्या करेंगे, अब इसमें देखेंगे कि कोई जुड़ने या घटने वाला नहीं है, यानी इस प्रश्न का आंसर कितना आ गया, माइनस नौ एक्स स्क्वायर माइनस आठ वाई स्क्वायर प्लस अठारह एक्स वाई, यही इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। तो चलिए आप लोग भी इसी प्रकार से बहुपद के गुना को बिल्कुल आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। I hope कि इस वीडियो में आप लोग अच्छे से समझे होंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you.